हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ABHI CLASSES पे। और आज मैं कक्षा दसवीं के बच्चों के लिए जो जैक बोर्ड से हैं उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ। जो बच्चे इस बार एग्ज़ाम देने वाले हैं 2022 में, तो ये जो सीरीज़ मेरे चलेगी इसमें जितनी भी सारी चीज़ बताऊंगा इनसे एक भी क्वेश्चन हटके नहीं आने वाला। इसलिए इस मेरे पूरे सीरीज़ को आप ध्यान से पढ़िएगा और सारे क्वेश्चन को अच्छे तरह से तरीके से समझना है। अभी फ़िलहाल आपके नवंबर और दिसंबर में जो एग्ज़ाम होने वाली है, पहली एग्ज़ाम, और वहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आज मैं 25 ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन लेके आया हूँ और मैं सेकेंड पार्ट में फिर 25 डिस्कस करूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला दिन, दिन है, फर्स्ट डे क्लास है, और फिर देखते हैं कितने दिन में कंप्लीट हो जाता है। मैं कोशिश करूँगा कि दिसंबर के पहले मैं आपको इस सिलेबस को कंप्लीट करके दूँ। तो चलिए मैं आगे चलता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या है? प्रकाश की किरणें गमन करती है। अगर आप प्रकाश की किरण देखेंगे तो वो कैसे गमन करती है? सीधी रेखा में पहला हमारा, दूसरा है टेढ़ी रेखा में, तीसरा है किसी भी दिशा में, या चौथा है इनमें से सभी। तो आपको बता दें कि प्रकाश की जो किरण है वो हमेशा क्या होती है? सीधी रेखा में गमन करती है। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? पहला नंबर वन, प्रकाश सीधी रेखा में गमन करती है। याद रखिएगा हमेशा, क्लियर है। अब चलिए हम लोग अगले प्रश्नों पे आते हैं और उनको समझते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है प्रकाश तरंग उदाहरण है, क्या है? ध्वनि तरंग, दूसरा विद्युत चुंबकीय तरंग का, या परावैगनिक किरण परावैगनिक तरंग का, या परासरण तरंग का, पराश्रव तरंग का। तो यहाँ पे आप हमेशा याद रखिएगा प्रकाश तरंग का एक उदाहरण है, वो क्या है? विद्युत चुंबकीय तरंग का तरंग है, जो प्रकाश तरंग का एक उदाहरण है। ये था दूसरा नंबर। अब आते हैं हम लोग तीसरे नंबर प्रश्न पे। तीसरा नंबर प्रश्न में क्या करा है? निर्वात में, निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होती है? अगर निर्वात की बात करें तो हमेशा याद रखिएगा निर्वात में प्रकाश की चाल three into ten to the power eight metre per second होता है। इट मीन्स हमारा ऑप्शन नंबर वन होगा। ये चीज़ हम लोग बोल सकते हैं क्लास सिक्स सेवन से ही पढ़ते हुए आ रहे हैं। प्रकाश की जो चाल होती है निर्वात में तीन गुना दस पे पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है।
अब चलिए हम लोग फोर्थ नंबर क्वेश्चन पे डिस्कस करते हैं। फोर्थ नंबर क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि समतल दर्पण में प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है। हमेशा याद रखिएगा, समतल दर्पण अगर आप जो घर में शीशे देखते हैं बाल वगैरह झाड़ने के लिए, उसमें हमेशा आपको क्या होता है, दर्पण के पीछे बनता है ना, जो भी बीम, जो भी बीम की जो उसकी बनेगी प्रतिबिंब अगर दर्पण के पीछे बन रहा है तो वो हमेशा याद रखिएगा वो कैसा बनेगा, आभासी बनेगा। आभासी बनता है और सीधा बनता है। मतलब कि अगर आप ऐसे खड़े हैं तो आपका चेहरा ऊपर है, तो आपका ऐसा थोड़ी हो कि नीचे चेहरा बन रहा है, ऊपर ही चेहरा बन रहा है, तो मतलब कि आपका प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, सीधा बन रहा है। दूसरी बात क्या बन रहा है, दर्पण के पीछे बन रहा है। जब सीधा और दर्पण के पीछे बनेगा तो सीधा बन रहा है, तो वो हमारा दर्पण के सीध, <clears throat> तो वो हमारा क्या होगा, एक तो आभासी, जो दर्पण के पीछे बनता है उसको आभासी कहते हैं, और दूसरा सीधा बन रहा है, तो ऑप्शन नंबर हमारा क्या होगा, फोर्थ हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग fifth number question. Fifth number question में क्या कर रहा है, एक समतल दर्पण में वक्रता त्रिज्या आर है। समतल दर्पण की अगर वक्रता त्रिज्या आर है, ठीक है, तो यहाँ आर क्या होगा, इसका जीरो होगा, या आर इन्फिनिटिव होगा, या are to F होगा, या आर एफ बाई टू होगा। अब सिंपल से याद रखिएगा, अगर हमारे पास समतल दर्पण की बात कही जाए तो आपको पता है ना उसकी वक्रता त्रिज्या होती नहीं है। क्यों? क्योंकि ये समतल दर्पण ही एक गोलीय दर्पण से थोड़ी बनाया गया है। जो गोले को काट के बनाया था उसको कहते हैं गोलीय दर्पण, जिसमें अवतल और उत्तल हम लोग पढ़े हैं। ये समतल तो प्लेन होता है, तो इसका वक्रता त्रिज्या क्या हो सकता है, इन्फिनिटिव होगा। क्या होगा, इन्फिनिटिव। याद रखिएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा, दो number, R is equal to infinitive, वक्रता त्रिज्या जो होगा हमारा इन्फिनिटिव होगा। अब हमारा सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, सिक्स नंबर कह रहा है समतल दर्पण की फोकस दूरी कितनी होती है। समतल दर्पण की, फिर हम आपको बता दें समतल दर्पण की फोकस दूरी कितनी होती है। एक्चुअल में समतल दर्पण की फोकस दूरी बोल सकते हैं एक निश्चित नहीं होता है, तो इसको बोल सकते हैं अनंत। क्या बोल सकते हैं, अनंत। इसका आंसर क्या हो जाएगा, थ्री नंबर हमारा अनंत हो जाएगा। अब चलिए हम लोग आते हैं अगले प्रश्नों पे। सेवन नंबर, सेवन नंबर क्या कहता है, एक लड़का समतल दर्पण से 100 मीटर दूरी पे लंबवत खड़ा है, तो लड़के और प्रतिबिंब के बीच की दूरी क्या होगा। सिंपल से देखिए, मान लीजिए ये समतल दर्पण है, ठीक है, एक मैं इनको मिटा देता हूँ, ये मान लीजिए समतल दर्पण है। अब मान लीजिए कि यहाँ से 100 मीटर दूरी पे आप खड़े हो, मान लीजिए ये ए 100 मीटर दूरी पे खड़ा है, तो दर्पण के पीछे बनेगा प्रतिबिंब, यहाँ पे ए बनेगा, ए डैश। तो आप हमेशा देखिएगा, अगर दर्पण के सामने आप खड़ा होगे, जितनी दूरी पे आप खड़े होते हैं ना, उतनी दूरी पे, उतनी दूरी पीछे जाके दर्पण के पीछे बनता है, मतलब कि दर्पण से 100 मीटर दूरी पीछे भी बनेगा।
अब देखो यहाँ पे पर, प्रतिबिंब बना और यहाँ पे बीम है, तो यहाँ से यहाँ तक सौ है और यहाँ से यहाँ तक सौ है, टोटल कितना हो गया, दो सौ हो गया ना। तो आप अगर सौ सेंटीमीटर अगर खड़े रहेंगे सामने तो आपका प्रतिबिंब कितने बनेगा, दो सौ, दो सौ सेंटीमीटर के पीछे बनेगा। तो याद रखिएगा दर्पण के पीछे बनता है सौ मीटर पे और सौ मीटर आप सामने रहते हैं। तो पर यहाँ से आप जहाँ पे खड़े हैं वहाँ से अगर आपकी प्रतिबिंब की दूरी देखा जाए तो कितना हो जाएगा, दो सौ मीटर, याद रहेगा। चलिए ठीक है, अब आते हैं हम लोग अगले प्रश्नों पे और उनको देखते हैं। अगला हमारा है eight number question. Eight number question का आ रहा है प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं। देखिए प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं। क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए कि ये एक कोई भी, मान लीजिए यहाँ पे पॉलिश सरफेस है, जब प्रकाश की किरण आएगी तो इसको कहेंगे आपतित किरण, और इस जाएगी तो इसको परावर्तित किरण, और एक हमारा क्या होता है अभिलंब, ठीक है। ये हो गया आपतित किरण, ये परावर्तित किरण और अभिलंब, तीनों एक ही बिंदु पे रहता है। पहला, पहला नियम हो गया। दूसरा नियम क्या होता है, कोण आई बराबर कोण आर, मतलब कि आपतन कोण, यहाँ पे जो कोण बन रहा है, यहाँ पे जो आई बन रहा है और यहाँ पे जो आर बन रहा है, मतलब कोण आई बराबर कोण आर दोनों आपस में क्या होगा, हमेशा क्या होगा, इक्वल होगा। क्लियर। तो आपतन कोण परावर्तन कोण आपस में इक्वल होगा पहला, आपतित किरण परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल पे होगा, दो नियम होता है। तो इसको याद रखिएगा, प्रकाश परावर्तन के कितने नियम होते हैं, दो, याद रहेगा। चलिए अब आते हैं हम लोग अगले प्रश्नों पे। आ, nine number, nine number question में क्या कह रहा है कि परावर्तन के नियम लागू होते हैं। परावर्तन के नियम किस में लागू होता है, केवल केवल समतल दर्पण पे या केवल अवतल दर्पणों पे, केवल उत्तल दर्पणों पे। हमेशा याद रखिए परावर्तन का नियम, जो भी पल प्लेन सरफेस होगा, जो चमकदार होगा, उस पर प्रकाश की किरण अगर आएगी तो हमेशा है कि वो क्या होगा, परावर्तित होगा ही, चाहे वो समतल दर्पण हो, चाहे अवतल दर्पण हो, चाहे उत्तल दर्पण हो। ये इन, इन तीनों का परावर्तक पृष्ठ क्या होता है, पूरा पॉलिश होता है। तो याद रखिएगा ये मतलब कि तीनों पे लागू होगा। यहाँ पे आपको याद रखना है सभी परावर्तक पृष्ठ पर होगा, ठीक है, चाहे अवतल हो, समतल हो, उत्तल हो, कुछ भी हो। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, मेरा फोर्थ नंबर सही हो जाएगा। अब चलते हैं हम लोग टेन नंबर क्वेश्चन पे डिस्कस करते हैं। टेन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, गोलीय दर्पण की ज्यामिति केंद्र को क्या कहते हैं। गोलीय दर्पण की ज्यामिति केंद्र को क्या कहते हैं। अब देखिए ये गोलीय दर्पण आपको पता है इस तरह का हम आप अगर आप पढ़े होंगे कहीं पे ट्यूशन वगैरह तो यहाँ पे एम एन इसको बोलते हैं द्वारक, ठीक है। अब इस इसको कहते हैं गोलीय दर्पण, ये एम एन क्या है मेरा गोलीय दर्पण। अब गोलीय दर्पण के इस मध्य बिंदु को यहाँ पे पी से डिनोट करते हैं और इस पी को हम लोग क्या कहते हैं, इसको क्या बोलते हैं, ध्रुव कहते हैं। क्या कहते हैं, ध्रुव। तो गोलीय दर्पण के ज्यामिति केंद्र, ये ज्यामिति है, इसके केंद्र को ही हम लोग क्या कहते हैं, ध्रुव कहते हैं। क्या कहते हैं, ध्रुव। तो ऑप्शन नंबर हमारा एक वन क्या होगा, सही हो जाएगा। टेन का क्या होगा, वन सही होगा।
अब चलिए हम लोग अलेवन नंबर क्वेश्चन को देख डिस्कस करते हैं। अलेवन नंबर में क्या कर रहा है, ध्रुव और तथा वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको अगर पढ़े होंगे, ये हमारा क्या है, अवतल दर्पण है। कोई भी दर्पण ले लेते हैं, यहाँ मान लीजिए अवतल दर्पण है और इसको एम एन से डिनोट करते हैं, और ये हमारा मुख्य अक्ष है, इसको हम लोग पी से डिनोट करते हैं, और यहाँ पे हमारा फोकस होता है, यहाँ पे हमारा वक्रता केंद्र होता है। अब यहाँ पे बोलता है ध्रुव और वक्रता केंद्र, और ये ध्रुव यहाँ से और यहाँ तक, ये दोनों को अगर आप मिलाओगे तो इसको हम लोग कहते हैं क्या, वक्रता त्रिज्या कहते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच की दूरी को हम लोग क्या कहते हैं, वक्रता त्रिज्या कहते हैं। तो हमारा आंसर क्या होगा, यहाँ पे परावर्तक रेखा, आपतित किरण। दूसरी बात एक और चीज़ यहाँ रखिएगा, यहाँ के बीच की दूरी नहीं बोला, ध्रुव और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, रेखा को, ये रेखा, ये जो है ना ये रेखा, ये दोनों के बीच से जो आती है, इसको हम लोग मुख्य अक्ष भी कहते हैं। क्या कहते हैं, मुख्य अक्ष। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाए, एक नंबर मुख्य अक्ष। याद रखिएगा ये जो है ध्रुव और वक्रता केंद्र, इससे होकर जो एक रेखा जाती है इसको कहते हैं हम लोग मुख्य अक्ष, ठीक है। अगर यहाँ पे बीच की दूरी बोलता तो हम लोग इसको बोलते हैं वक्रता त्रिज्या बोलते हैं, लेकिन बीच की दूरी नहीं बोला है। इस रेखा को क्या कहते हैं, तो इस रेखा को हम लोग कहते हैं मुख्य अक्ष। अब चलिए हम लोग अगले प्रश्नों पे आते हैं। ट्वेल्व नंबर, ट्वेल्व नंबर में क्या कह रहा है, किसी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है। फोकस दूरी अगर आप पढ़े होंगे कि जो हमारा ये देखिए, ये हमारा दर्पण है, ये अवतल दर्पण है, एम एन इसको हम नाम देते हैं, और फिर ये इसको ध्रुव कहते हैं, इसको फोकस कहते हैं और इसको वक्रता केंद्र कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए वक्र, ये यहाँ से यहाँ तक का दूरी समान होता है, ठीक है। अगर ये यहाँ पे अगर मान लीजिए एफ है तो ये भी हमारा क्या होगा, एफ होगा, ये दोनों के बीच की दूरी बराबर होगा। अगर ये वन है तो ये भी क्या होगा, वन होगा। तो हमेशा याद रखिएगा कि वक्रता त्रिज्या जो होगी फोकस की दोगुनी होती है। अगर फोकस की बात करें तो वक्रता त्रिज्या की क्या होती है, आधी होती है, मतलब आर बाई टू होता है। अगर यहाँ पे क्वेश्चन क्या आ रहा है, दर्पण की फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है, वक दर्पण की फोकस दूरी, ये देखो फोकस दूरी क्या है, वक्रता त्रिज्या की आधी हो रही है, आर बाई टू का कहने मतलब क्या हो गया, आधा हो रहा है, तो यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे, आधी, ठीक है। अगर यही क्वेश्चन ऐसे पूछती वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी की क्या होती है, फोकस दूरी की दुगुनी होती है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं पूछा, यहाँ पे बोला है फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है, हमेशा आधी होती है। क्लियर है। अब चलिए हम लोग अगले प्रश्नों पे आते हैं। Thirteen number, thirteen number question क्या करा है, अभिसारक दर्पण क्या है, अभिसारक, अभिसारक का क्या मतलब क्या है, देखिए सिंपल सा, दर्पण हमारे पास दो है, एक दर्पण का काम क्या होता है, किरण को क्या करना, फैलाना, ठीक है। एक, एक का काम क्या होता है, जैसे कि फैलाना, जैसे कि ये वाला इसका नाम है अवतल, अवतल दर्पण पे जो भी किरण आता है ना, ये किरण को क्या करता है, फैला देता है, ऐसे करके फैला देगा। लेकिन उत्तल का क्या काम है, वो फैलाता नहीं है, वो एक जगह क्या करता है, एक जगह एकत्रित कर देता है, एक पॉइंट पे मिला देता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा पूरा अपसारक कौन है, अपसारक मतलब जो कि कम करता है, फैलाता नहीं, कम करता है, तो वो हमारा कौन सा होगा, उत्तल दर्पण होगा। हमेशा याद रखिए उत्तल दर्पण का क्या काम है, दोनों को मिलाना। देखिए फैलाने का काम कौन करता है, उत्तल, और कम करने का काम, सॉरी फैलाने का काम अवतल करता है, कम करने का काम उत्तल। इसलिए देखिए अगर आप गाड़ी अग, गाड़ी अगर चलाते हैं, जो अग्रदीप होता है, जो आगे हम लोग का हेडलाइट होता है, उसमें जो जो दर्पण लगा हुआ रहता है ना, वो अवतल दर्पण लगा रहता है। क्यों? क्योंकि हमको उसको दूर तक फोकस को ले जाना है, दूर तक लाइट ले जाना है, तो वो क्या करता है, लाइट को फैलाता है, ठीक है। इसलिए ये वाला दर्पण लगा हुआ रहता है अवतल। और जिसमें दर्पण को मतलब कि कम करना है तो उसमें क्या लगता है, ये उत्तल लगा हुआ रहता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर हमारा इसमें क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब चलिए हम लोग इसके फोर्टीन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में क्या कर रहा है, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि गोलीय दर्पण की फोकस दूरी एवं उसकी वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध है। अभी जस्ट हम आपको बताएँ कि गोलीय दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या, इसका दो संबंध है। पहला, वक्रता त्रिज्या जो होगा फोकस की दुगुनी होगी। दूसरी, फोकस जो होगा वक्रता त्रिज्या की आधी होगी। अगर इन दोनों में से जो होगा वो आंसर हो जाएगा। पहला नंबर R equal to two F, पहला तो है ही, दूसरा एफ इक्वल टू नहीं, और कोई है क्या, नहीं आ रहा है। इन दोनों में से जो आएगा वो आंसर हो जाएगा। पहला वाला आया, इसलिए मेरा पहला वाला क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा R equal to two F. याद रहेगा, वक्रता त्रिज्या जो होगी फोकस की दुगुनी होगी। अब हम लोग आते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन। फिर बोल रहा है एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या ट्वेंटी सेंटीमीटर है। वक्रता त्रिज्या मतलब एफ इक्वल टू हम आर इक्वल टू ट्वेंटी दिया है, ठीक है। तो इसमें की बोलते फोकस दूरी क्या होगा, फोकस बराबर क्या होता है, वक्रता त्रिज्या क्या होती है, आर बाई क्या होता है टू, ये होता है। आर हमारा बीस दिया है और इसको अगर आप दो से भाग करोगे कितना हो जाएगा, दस, कितना हो जाएगा, दस। तो आंसर हमारा क्या होगा, दो नंबर दस। ये सब क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जितने भी मैं क्वेश्चन इसमें डिस्कस कर रहा हूँ सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए इसको अच्छी तरह से आपको करेक्ट करके रखना है, ठीक है, इसको याद करके रखना है। अब चलिए हम लोग फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, उस दर्पण की फोकस दूरी क्या होगी जिसकी वक्रता त्रिज्या बत्तीस है। इस पर वक्रता त्रिज्या कितना दे दिया है, बत्तीस। फिर फोकस दूरी पूछा है तो फोकस दूरी क्या होगा, वक्रता त्रिज्या की आधी होते हैं, आर बाई टू होता है। आर हमारा बत्तीस दिया है और इसको टू से कटाएंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा सिक्सटीन। क्लियर है। अब चलिए हम लोग अगले प्रश्नों पे जाते हैं। सेवेंटी नंबर, सेवेंटी नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि किसी दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है। किसी दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है। हम एक चीज़ आपको बताते हैं, फोकस दूरी यहाँ पे हम अवतल लिखते हैं और यहाँ पे हम उत्तल लिखते हैं, ठीक है। हमेशा याद रखिएगा अवतल दर्पण में, ये दर्पण की बात कर रहे हैं, क्या चीज़ का बात कर रहे हैं हम लोग, दर्पण की बात कर रहे हैं, इसको भी याद रखिएगा, दर्पण की बात कर रहे हैं। हमेशा एफ मतलब हो गया फोकस, ठीक है, और यहाँ पे भी एफ मतलब हो गया फोकस। हमेशा जो हमारा अवतल दर्पण में होगा, अवतल दर्पण में हमेशा फोकस क्या होगा, नेगेटिव होगा, मतलब ऋणात्मक होगा। और उत्तल दर्पण में भी फोकस क्या होगा हमारा, यहाँ पे उत्तल दर्पण में जो फोकस होगा हमेशा धनात्मक होगा, याद रखिएगा। अवतल में ऋणात्मक, उत्तल में धनात्मक होगा। तो यहाँ पे बोलता है किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होगी, तो मैंने आपको क्या बताया, ऋणात्मक किसका होगा, अवतल दर्पण। तो ऑप्शन नंबर क्या आएगा, टू। और भी यहाँ पे चीज़ है, यहाँ पे देखिए जो इसका भी होगा, जो प्रतिबिंब की, प्रतिबिंब की जो दूरी होगा इसमें नेगेटिव होगा, इसमें प्रतिबिंब की दूरी जो होगा इसमें पॉजिटिव होगा, ठीक है। इसमें यू मतलब वीम की दूरी, वीम की दूरी इसमें नेगेटिव होगा और वीम की दूरी इसमें भी नेगेटिव होगा, ठीक है। वक्रता त्रिज्या आर, आर इसमें क्या होगा, इसमें धनात्मक होगा, लेकिन इसमें जो होगा अवतल दर्पण में आर क्या होगा, ऋणात्मक होगा। मतलब कि अवतल दर्पण में सारा चीज़ ऋणात्मक होगा, लेकिन उत्तल दर्पण में यहाँ पे खाली यू को छोड़ के सारा धनात्मक होगा, ठीक है। इस पॉइंट को याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर इसका हम टू लगाएं, इसको करेक्ट कर लीजिएगा। अब आते हैं हम लोग एटीन नंबर। एटीन नंबर में क्या है कि जब वस्तु दर्पण के वक्रता केंद्र सी पर परे हो तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। हमेशा याद रखिएगा ये हमारा, जैसे कि ये हमारा दर्पण है, ठीक है, इसका नाम एम और एन है, ठीक है, और यहाँ पे हमारा एफ हो गया और ये हमारा सी हो गया। अगर दर्पण के केंद्र के केंद्र पर हो, केंद्र पर अगर यहाँ पे रखेंगे तो दर्पण से यहाँ से टकराएगा, एक फोकस से काटेगा, फिर ऐसे जाके इधर कटेगा और फिर हमारा कहाँ पे बनेगा, सी पर ही बनेगा, मतलब वक्रता केंद्र पर ही बनेगा। तो जब बोलेगा जब वस्तु अवतल दर्पण के केंद्र पर सी पर हो तो वो कहाँ पे बनेगा, सी पर ही बनेगा। कहाँ पे बनेगा, सी पर। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा मेरा वन, ठीक है, याद रहेगा एटीन का वन होगा। अगर सी पर है तो सी पर ही बनेगा, क्लियर। अब चलिए हम लोग आगे नाइनटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, नाइनटीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है किसी बीम का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी सीधा तथा बीम से बड़ा पाया जाता है, वस्तु की स्थिति कहाँ होगी। अवतल दर्पण में ये अपवाद क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ये हमारा अवतल दर्पण है, अवतल दर्पण में ये हो गया ध्रुव, ये हो गया फोकस और ये हो गया वक्रता केंद्र। अगर दर्पण द, फोकस और ध्रुव के बीच में रखेंगे तो ऐसे यहाँ पे कट करेगा, और एक बोल सकते हैं यहाँ से केंद्र से होके जाएगा और एक आपका ऐसे करके यहाँ से जाएगा और दर्पण के क्या करेगा, पीछे बनेगा और ये पीछे बनेगा और ये आभासी बन रहा है। देखिए दर्पण के पीछे बन रहा है मतलब आभासी बन रहा है और सीधा बन रहा है। जब हम अवतल दर्पण के फोकस और ध्रुव के बीच में रखेंगे कोई भी वस्तु को, तब ये हमारा पीछे प्रतिबिंब बनेगा और जब पीछे बनेगा तो पीछे बनने वाले को हम लोग क्या कहते हैं, आभासी। क्या बोलते हैं, आभासी। और ये कैसा बन रहा है, सीधा बन रहा है, सीधा बन रहा है। और ये हमेशा याद रखिएगा अवतल दर्पण में एक ही कंडीशन पे बनता है। कब बनता है, जब फोकस और ध्रुव के बीच रखेंगे। मुख्य फोकस दर्पण के ध्रुव तथा फोकस के बीच रखेंगे तब दर्पण के पीछे हमारा बनेगा, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर हमारा क्या होगा, फोर। दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच अगर किसी वस्तु को रखेंगे अवतल दर्पण के सामने तो वो हमेशा क्या होगा, पीछे बनेगा, मतलब कि आभासी बनेगा और सीधा बनेगा। अब अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर। दर्पण, किसी दर्पण से आप चाहे कितनी ही दूरी पे खड़ा हो, आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतीत होता है। संभवतः वो दर्पण क्या है, हमेशा याद रखिएगा। आप साइड मिरर देखें जो गाड़ी में पीछे लगा हुआ रहता है, उस दर्पण को आप देखिएगा, चाहे आप कितनों दूरी पे खड़ा रहिए तो वो हमेशा आपको सीधा ही प्रतिबिंब बनाएगा, ठीक है। और वो आभासी बनाता है, सीधा और क्या बनाता है, आभासी बनाता है। वो कौन सा दर्पण लगा हुआ रहता है गाड़ी के बगल में, वो रहता है हमारा उत्तल दर्पण। कैसा रहता है, उत्तल। और आप समतल में भी देखोगे तो समतल में भी वैसा ही होगा, सीधा आपका प्रतिबिंब बनेगा, उल्टा नहीं बनाएगा। ऐसा नहीं कि आप ऐसे खड़ा हैं तो आपको ऐसे बना दिया है नीचे करके, ऐसा नहीं कि आप अगर खड़े हैं, आपका मुंडी ऊपर है, पैर नीचे है, तो शीशा में जैसे शीशा के सामने जैसे खड़ा होइएगा तो आपको क्या हो रहा है कि मुंडी नीचे है, पैर ऊपर है, ऐसा थोड़ी बनेगा, जैसे है वैसे ही बनेगा। तो वो समतल और उत्तल में बनता है। लेकिन अवतल में ऐसा कंडीशन है, अवतल में हमेशा उल्टा बनेगा आपका, ठीक है, याद रखिएगा। ट्वेंटी नंबर ये हो गया। अब अगला हम लोग आते हैं twenty one number. Twenty one number में क्वेश्चन में क्या आता है, कौन सा दर्पण आभासी, सीधा और वस्तु के आकार से छोटा प्रतिबिंब बनाता है। सिंपल से याद रखिए, आभासी बनेगा, सीधा बनाएगा, तो सिंपल से याद रखिएगा आभासी और सीधा कौन बनाता है ज़्यादातर, उत्तल दर्पण। कौन बनाता है, उत्तल दर्पण बनाता है। लेकिन वस्तु के आकार से छोटा प्रतीत होता है, वस्तु के आकार से छोटा प्रतीत होता है, तो वो हमारा क्या होता है, उत्तल दर्पण में होता है। कौन सा होता है, उत्तल दर्पण में। लेकिन कुछ बुक में अवतल दिया है, गलत है। आभासी बनाएगा, सीधा बनाएगा और वस्तु के आकार से छोटा प्रतिबिंब। और यही अगर वस्तु से बड़ा बोलता है तो हम लोग को अवतल मारना पड़ता है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, उत्तल दर्पण। उत्तल बनाता है, आभासी बनाता है, सीधा बनाता है और छोटा बनाता है, ठीक है।
अब आते हैं twenty two number, twenty two number question में क्या कर रहा है, किसी दर, किस दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है, किस दर्पण से? तो हमेशा याद रखिएगा अवतल दर्पण से हमेशा वो प्रतिबिंब बड़ा ही बनाएगा, छोटा रेयर केस में बनता है, अदरवाइज ज़्यादातर वो क्या बनाता है, बड़ा ही बनाता है, इसलिए हम लोग अवतल दर्पण को बनाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री नंबर, अवतल दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब होता है। अवतल दर्पण में आप हमेशा याद रखिएगा जब दर्पण में जब भी बनेगा वो नीचे बनेगा, सिर्फ नीचे बनेगा और दर्पण के सामने ही बनेगा, मतलब कि उल्टा, सामने दर्पण के सामने बनता है उसको कहते हैं वास्तविक, क्या बोलते हैं, वास्तविक, और दर्पण के पीछे बनेगा उसको कहते हैं आभासी। तो दर्पण के अवतल दर्पण का वस्तु का प्रतिबिंब कैसे बनता है, देखिए आभासी नहीं बनता है, वास्तविक बनता है। कैसे बनता है, वास्तविक बनता है, और वन एवं टू दोनों प्रकार के होता है। देखिए यहाँ पे ये जो आंसर दिया वन और टू दोनों प्रकार के हो सकता है, लेकिन हाँ एक कंडीशन पे क्या करता है, वास्तविक बनता है, आभासी भी बनता है। जैसे कि एक क्वेश्चन हम लोग बनाए थे ना अभी, जैसे कि एम एन है और यहाँ पे पोल था और यहाँ पे फोकस, इन दोनों के बीच में रखे थे तो वस्तु हमारा पीछे बन गया था, तो आभासी भी बन गया था और वास्तविक भी बन गया था, इसलिए यहाँ पे हमारा वन और टू दोनों आंसर सही हो जाएगा, आभासी भी बनता है वास्तविक बनता है, लेकिन ज़्यादातर वास्तविक बनाता है। एक ही कंडीशन में आभासी बनाता है जब ध्रुव और फोकस के बीच में कोई वस्तु को रखा जाए। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फोर नंबर, बोलता है उस दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदैव होता है, उत्तल सॉरी उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदैव क्या होता है, हमेशा याद रखिएगा सीधा होता है, हमेशा उत्तल दर्पण सीधा बनाता है। अगर उल्टा बनाता तो हम लोग जो साइड साइड मिरर में यूज़ करते हैं, जो हम लोग गाड़ी में पीछे देखने के लिए यूज़ करते हैं, तो आदमी सब हमारा क्या उल्टा उल्टा दिखता, ऐसा नहीं होता। वो हमेशा क्या बनाता है, सीधा बनाता है, ताकि हमको क्या दिखे, सीधा दिखे, तब पता चल जाएगा कि कितने दूरी पे है, कैसा है, और वो जितना दूरी पे होगा उतना दूरी पे ही दिखाएगा। नहीं तो अगर मान लीजिए कि गाड़ी बहुत आगे है और दिखाए हमको बहुत पीछे, इससे क्या होगा, एक्सीडेंट हो सकता है। इसलिए वो हमेशा सीधा बनाता है और जितना दूरी पे होगा उतनी दूरी पे बनाएगा, इसलिए उसका प्रयोग किया जाता है हमारा साइड मिरर के रूप में, ये याद रहेगा। अब चलिए अगला twenty five number question, twenty five number question का आता है उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है। उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है, हमेशा याद रखिए हम क्या बताए थे, उत्तल दर्पण द्वारा हमेशा आभासी और सीधा बनाएगा। क्लियर है, आभासी और कैसा बनाएगा, सीधा बनाएगा। तो ये था हमारा ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन। और अब यहाँ पे हमारा आज हम लोग डिस्कस कितना किए, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन डिस्कस किए, ठीक है। और ये मेरा पहला क्लास था, उम्मीद करते हैं कि ये ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। और फिर मैं ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपको डिस्कस करूंगा, और ये जितने भी क्वेश्चन मैं डिस्कस करूंगा इससे एक भी हट के आपके बोर्ड एग्जाम जो दिस नवंबर और दिसंबर में जैक बोर्ड में होने वाला, एक भी एक भी हट के यहाँ से नहीं आने वाला, इसलिए इस वीडियो को पूरा आपको अच्छी तरह से नोट कर लेना है। और ये मेरा पार्ट टू जल्द ही मैं इसको अपलोड करूँगा, नेक्स्ट डे आपको पार्ट टू भी मिल जाएगा। तो चलिए आ, इस वीडियो को अगर आपने अंत तक देखा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक आपने हमारा ABHI CLASSES ऐप को इंस्टॉल नहीं किए हैं तो इसको ज़रूर इंस्टॉल कर लीजिएगा, क्योंकि टेंथ के बाद आप अलेवेंथ में जाएंगे, अलेवेंथ में बहुत अच्छे अच्छे मटेरियल आने वाली है। मैं जल्द ही उस ऐप को अपडेट करता रहूँगा, बट आप उसको इंस्टॉल करके रखिएगा, बहुत फ़ायदे होगा, बहुत अच्छे अच्छे मटेरियल हम लोग तैयार करके देने वाले हैं। तो आज के लिए इतने ही, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए लाइक और शेयर कर दीजिए। Bye bye.